Prabhu Yishu मसीह के नाम में आपको अनुग्रह, शांति और आशीष मिले। फिलोसोफर कौन होता है ये ज़्यादातर लोग जानते हैं। जैसे एक इंजीनियर होता है, एक डॉक्टर होता है, एक आर्टिस्ट होता है, एक ऑथर होता है, वैसे ही एक व्यक्ति फिलोसोफर होता है। और फिलोसोफर उसे कहते हैं जो फिलोसॉफी की प्रैक्टिस करता है। जैसे डॉक्टर मेडिसिन प्रैक्टिस करता है, वैसे फिलोसोफर या दार्शनिक, इसका हिंदी शब्द है दार्शनिक, वो फिलोसॉफी को प्रैक्टिस करता है। और ये जो शब्द फिलोसोफर, ये एक पुराने यूनान की भाषा से आता है, जिसको जो यूनानी में फिलोसोफस कहा जाता था। फिलो यानी प्रेम, सोफस यानी बुद्धि। तो बुद्धि का प्रेमी उसको फिलोसोफर कहते हैं। सोफस का अर्थ है बुद्धि, इसी से सोफिया शब्द भी आता है। तो एक बुद्धि का प्रेमी, लवर ऑफ विजडम, ये होता है फिलोसोफर का या फिलोसोफर्स का अर्थ। और ये शब्द इस फील्ड को किसने दिया था? ये एक फिलोसोफर ने ही दिया था, जिसका नाम था पाइथागोरस। आप में से कई लोगों ने पाइथागोरस थ्योरम के बारे में सुना होगा, पढ़ा होगा, यूज भी किया होगा मैथमेटिक्स में। राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में है, C square equal to A square plus B square. तो ये पाइथागोरस ने ही ये नाम दिया। और फिलोसोफर करता क्या है? वो जो हम जो चीजें आम जीवन में मान लेते हैं, मानो कि जैसे पक्षी उड़ रहा है, मानो कि आपकी आंख झपक रही है, मानो कि सूरज या तारों के बारे में, वो कॉमन चीजों पर सवाल पूछते हैं और सवाल पूछना रुकते नहीं है। और जो पुराने बातें, विचार, प्रथाएं चलती आती हैं, उनको दोबारा री एग्जामिन करते हैं, उनके बारे में दोबारा सोचते हैं और एक नया एंगल सोच का दुनिया को दिखाते हैं।
कुछ जो फ़ेमस फिलोसोफर्स रहे आज तक, Plato, Aristotle, Confucius, Karl Marx, जिसने बहुत नुकसान किया दुनिया में, एपिक्यूरस, वोल्टेयर, जो बहुत दुर्दशा में इसका अंत हुआ, यानी इसके करियर का अंत दुर्दशा में हुआ, पाइथागोरस जो बहुत फ़ेमस है, ऑगस्टीन, और भी बहुत सारी लंबी लिस्ट है, आप गूगल करके देख सकते हैं। लेकिन ये कुछ नाम है जो लोग जनरल रीडिंग जो करते हैं वो जानते हैं इन नामों को। <clears throat> तो एक ऐसी घटना है जहाँ पर ऐसे ही एक फ्रेंडली, पुराने समय की बात होगी, जैसे एक फ्रेंडली मैच हो जाती है, कंपटीशन हो जाती है, जैसे शर्त हो जाती है, इस प्रकार से तीन फिलोसोफर बैठे हुए थे और किसी ने ये थॉट दिया कि चलो इन तीनों को, इन तीनों की बुद्धि को जो इनके नाम से जुड़ा हुआ है, इनको टेस्ट करते हैं। और एक दोस्ती वाला, मतलब प्रेम भाव में होने वाली शर्त थी। तो इनके सामने एक बर्तन में, एक खाने के बर्तन में एक चीज रखी गई और उनको कहा गया कि इसको पहचानो, ये क्या चीज है, ये कौन सी चीज है जो आपके सामने रखी हुई है। तो वास्तव में वो Shahad था, लेकिन इस तरह से उसको प्रोसेस या प्रस्तुत किया गया था कि दिखने में वो Shahad जरा भी नहीं दिख रहा था, है ना। जैसे मानो कि <clears throat> आप किसी चीज में कोई प्रिपरेशन बना रहे हैं और उसमें काफी घी का कंटेंट है या बटर का कंटेंट है, आखिर में वो दिखेगा नहीं। <clears throat> तो खैर इसमें ये नहीं कि ये कोई पकाया गया था, लेकिन इस तरह से इसको बनाया गया, इस डिश को या इस चीज को, कि वो Shahad की तरह दिख ही नहीं रहा था, लेकिन था वो कंप्लीटली Shahad. तो पहले फिलोसोफर ने उसके रंग को देखकर कहा कि ये निश्चित रूप से कोई कड़वी चीज है, लेकिन वो बता नहीं पाया क्या चीज है। दूसरे ने कुछ स्मेल, उसकी सुगंध से ये बताया कि ये कोई एसिडिक चीज है, एसिड है ये इसमें। और तीसरे ने <clears throat> उसको दबा के देखा, वो मुलायम पाया गया और कहने लगा कि ये इसमें नमक की क्वांटिटी ज्यादा है, नमक है ये, यानी नमक की बड़ी प्रिपरेशन है।
तो जब ये लोग बोल रहे थे तो एक छोटी लड़की एकदम आके बोली, नहीं नहीं, ये मीठा है, मैंने इसको चख लिया था। है ना? ये मीठा है, मैंने इसको चख लिया था। है ना? और वास्तव में वो मीठा ही था, वो शहद था, है ना? और तीन बड़े दिमाग जो बुद्धि से भरे हुए थे संसार की दृष्टि में, अनुभवी थे, और वो शहद को पहचान नहीं पाए, ना इवन उसका स्वाद या क्या चीज है वो बता पाए, क्योंकि वो अपनी बुद्धि पर और अनुभव पर निर्भर कर रहे थे। और शायद इतना ज्ञान था कि किसी ने चखने की कोशिश भी नहीं करी, देखकर छूकर बताते गए। शायद उनको ये था कि कहीं हम, हमें कुछ हो ना जाए, लेकिन ऐसी कोई बात थी नहीं। लेकिन उनके ज्ञान ने उनको आगे बढ़ने से रोका। Prabhu Yishu मसीह के बारे में कई लोग बहुत चीजें बोलते हैं, है ना। उस समय जब Prabhu Yishu इस जगत में आए थे तो कुछ लोगों ने कहा कि ये वो भविष्यद्वक्ता है जिसका हम इंतजार कर रहे थे। एक राजा था हेरोड, उसने कहा कि नहीं नहीं, ये वो भविष्यद्वक्ता है जो मर गया था लेकिन अब जिंदा हो गया है। कुछ लोग सोचते थे कि ये मसीहा है जिसकी भविष्यवाणी 700 वर्ष पहले हुई थी, उस समय से 700 वर्ष पहले। वो मसीहा जो इस जगत में आएगा और मनुष्य जाति के लिए दुख उठाएगा, मनुष्य जाति के पापों को अपने ऊपर लेगा और अपने पवित्र लहू के द्वारा, अपने प्राण के द्वारा मनुष्य जाति के लिए प्रायश्चित करेगा। और कुछ लोगों ने विश्वास किया क्योंकि यह सत्य था, है ना। कई धार्मिक या धर्मगुरु जो थे उन्होंने कहा यह धोखेबाज है और इसकी बातों का कोई महत्व नहीं है। आज एक बहुत बड़ी कम्युनिटी जो कहती वो एक पैगंबर था और उसने क्रूस पर कोई जान नहीं दी, वो मरा नहीं, वो ज़िंदा ही उठा लिया गया। लेकिन ये गलत है, क्योंकि Bible साफ़ बताती है कि Prabhu Yishu मसीह ने क्रूस पर अपने प्राण दिए, दफनाया गया और तीसरे दिन जी उठा। वो कहते हैं कि नहीं, Bible बदली गई है, लेकिन वो इस एट द सेम टाइम मानते हैं कि Bible एक आसमानी किताब है। तो आसमानी किताब है तो कैसे बदली जा सकती है, है ना? ये एक झूठ है कि Yishu मसीह ने जान नहीं दी। ये सच है कि Yishu मसीह ने क्रूस पर अपने प्राण दिए, ऊँचे शब्द से पुकारा, पूरा हुआ, और फिर अपनी आत्मा को सौंप दिया पिता के हाथ में। कुछ मानते हैं कि वो सिर्फ बहुत सारे भगवानों में से एक भगवान है। बहुत सारे ऐसे ज्ञानी लोग हैं, घमंडी लोग हैं, जो अपने घमंड और ज्ञान के कारण परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर पाएँगे। कुछ कहते अरे नीची जात वाले ही Yishu मसीह पे विश्वास करते हैं, है ना? वो इस तरह की गंध फैलाते हैं क्योंकि उनके मन में जातवात भरा हुआ है, है ना? लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको अच्छे अच्छे लोग बता दूँगा जो अच्छे ऊपर के बैकग्राउंड से, ऊँचे बैकग्राउंड से आए हैं, है ना? ना किसी आ, लालच से या डर से या किसी ऐसी बात से उन्होंने Prabhu Yishu पर विश्वास किया। उन्होंने सिर्फ Prabhu Yishu के खातिर, उसके प्रेम के खातिर, जो सत्य उसमें पाया उसके खातिर, उसके कारण उस पर विश्वास किया। एक सच्चा विश्वासी कहता है, मैं जानता हूँ मैंने किस पर विश्वास किया है, है ना? उसने चखा है, पाया है कि वो मीठा है। वो कहता है कि परमेश्वर का पुत्र जिसने मुझसे प्रेम किया और मेरे खातिर अपने आप को दे दिया। ये वो व्यक्ति लिखता है, कहता है, जो पहले Yishu मसीह के नाम से घृणा करता था, उसके लोगों को सताता था। उसका नाम था तरसुस का सौल। एक और गीत में लिखा है, हे यहोवा परमेश्वर मेरी सामर्थ, मैं तुझसे प्रेम करूँगा।
भजन 116 में लिखा है, तूने मेरे प्राण को मृत्यु से, मेरी आँखों को आंसुओं से और मेरे पैरों को गिरने से बचाया है। भजन 40 में वो लिखता है, तूने मुझे सत्यानाश के गड्ढे से और दलदल से निकाला है और मेरे पैरों को चट्टान पर खड़ा करके मुझे आगे बढ़ाया है। वो कहता है कि प्रभु ने मुझे दलदल से, कीच से, पाप की गंदगी से, दलदल से निकाला है अपनी सामर्थ्य से। मैं तो डूबता जा रहा था, लेकिन Prabhu Yishu ने मुझे निकाला है। वो अब व्यक्तिगत रीति से Prabhu Yishu को जानता है और आप भी जान सकते हैं। काश कि आपकी बुद्धि, घमंड, आपके अपने विचार, कल्पनाएँ आपको उद्धार से ना रोके, मुक्ति से ना रोके, परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करने से ना रोके। Prabhu Yishu कहता है, हे बोझ से दबे हुए लोग और परिश्रम करने वाले लोग, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें विश्राम दूँगा। वो कहता है, देख मैं तेरे द्वार पर खड़ा हुआ खटखटाता हूँ, यदि अपने हृदय का द्वार खोलेगा मैं तेरे जीवन में आ जाऊँगा और जीवन भर तेरे साथ रहूँगा, ना तुझे छोड़ूँगा ना तुझे त्यागूँगा। ऐसी मीठी संगति, ऐसी मीठी मित्रता Prabhu Yishu की आप व्यक्तिगत रीति से चख सकते हैं। वो परमेश्वर जो मनुष्य बनकर धरती पर आया, कुमारी के जरिए जन्म लिया, एक पवित्र जीवन बिताया, पाप रहित जीवन बिताया और आखिर में हमारे पापों के लिए कलवरी के क्रूस पर अपनी जान दे दी और तीसरे दिन जी उठा। और जो उस पर विश्वास करता है वो उस भयानक नरक से, दंड से बच जाता है, है ना। उसने दुख उठाया, अपना खून बहाया और अपनी जान दे दी मेरे और आपकी सजा लेते हुए। तो आज ही Prabhu Yishu से प्रार्थना करें, सच्चे हृदय से, सच्चे पश्चाताप के साथ Prabhu Yishu पर विश्वास करें और चक्कर जानिए कि Prabhu Yishu कैसा भला है। चक्कर देखो Prabhu Yishu मसीह कितना और कैसा भला है। Prabhu Yishu आपको आशीष दे।